हाई दोस्तों मैं हूँ खुशी मेरी ब्लॉगर खुशी चैनल में एक बर फिर से आपका सौगत करती हूँ कैसे हैं आप सब आशा करती है आप लोग सभी अच्छे होंगे तो आस है संडे और मेरे दोनों भाई घर पे ही है तो मैं केक बनाने वाली हूँ उन दोनों के लिए है तो मैंने सोचा आप लोग के साथ भी मैं अपना केक का रसेपी सेयर कर रहे हूं जो कि मैं फ्रूट केक बनाने वाली हूँ तो यह है अड़ाय कप मैदा और देड़कप मैंने चीनी लिया हूँ आप ये है रिफाइंड ऑल और ये है बेकिंग पॉडर और ये है वेनिला एसेंस तो मैं सारा मेला जाल में डाब देख रहे हैं चीवी है जिसको मैंने ग्रैंट में ग्रैंट कर लिया है इस तरह का पाउडर होना चाहिए तो यह मैं चीवी भी इसी में मिक्स कर लूगी तो मैंदा और चीवी दोनों दे दिया है मेरे इसमें अब आपने ने यह दही है प्लेट दही औसम का जो दत्रुप्य में मिलता है इसको भी मैं इसनी में डालने वाली हूँ अब में इसनी दल रहें है यह प्लीमा जो प्लीमा का जो आब में इसनी डल रहें हो रिफाई ओए ठीक है if the the 5 હ ś अब इसमें अब में डालूँगे बेकिंग पाउडल वängt बेकिंग पॉडर आप देसकते हैं एक चमच और बेकिंग सोडा हoured चमच से कम यह देखी Sizड़े आप देखना कि मैंने छोटा से चमच लिया हुआ है जिसके मैंने इतना बेकिंग आप देख रहाँ है kya मैं डाल गाई हूं कि बिकिंग सोडा कि यह पिप पाउडर प्वेकिंग सोडा है यह हाप चमाइस सभी कम देगे आप लोग देखी सक रहा है कि हाप चमाइस सभी कम दिया हो जो को मैं इसमय एड़ कर रहे हूं उसके बार मैं यह जो भीरिला तो थोड़ा सा प्रीमा में मतलब हाप का कम मैं इसमें एड करें तो मैंने सारा कुछ इसमें डाल दिया है तो आप देख रहे हैं मैंने इंपेटर दयार कर लिया है और यहां पर जो बड़े-बड़े आमन स्केप्स को मैं छोटे-छोटे मोर्बा और मुर्भा में काट लिया है अब मैं यह दोनों reperd बenne का ऐड़ करें। चुर्ठी संसे मैं टुको फुरा हुआ tomorrow बूबगत उसके बाद प्रेश स्थी चुटरा यह सकते हैं मममें अधिन देख लिए हट चुटराया रही है इसे को क्या मिला लेज़ेगा एक दोगा बस उसके बाद में बर्तर में ओयल क्रेस करूँगी उसके बाद में यह हलका सा मैदा छिट दोगी टाकि इसको मुझे क्यों के डाविता में भी किश मेश और छेडी इड यह यहीं दूर उसको देडिया तो यह मतलब जब कmeden केड यहार थो तो इसी था जायत इससे बेच में सब्सक्राइब जीदा का यहना की इसथा Detix पूरा अच्छा से इसमें लग जाना चाहिए जिसको मैं आप देख रहे हैं इसी को पर हल्का हल्का इस तरह करते लगा देखें इस तरह करते आपको भी लगाना है इसने साड़ा इ इसाड़ा साड़ा अपने से लगते जाए है को आपको भी लगा देना है इसाल बेटर जोगाना यहां वह इसमें सारा जा रहा है जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं कि केक अभी 70% हो चुका है तो मैंने जो नर्स्वागेरा काट के रखा हुआ था तो सब मैं अभी इस पे सजा दे रहे हूं फिर इसको मैं कुप पूने के लिए दूबी केक तो फ्लप्पी हो रहा है तीरी तीरी अब यहां पर जो बीच में आप देख रहे हैं यहां पर कच्चा है अभी यह हुआ नहीं पूरी देख से तो अभी दोनों भाई मेरा सो रहा है उठा नहीं है लेख हो गया है तो मैंने सुझा है कि मैं नानी को ही टेस्ट कराती हुआ इले के सामने नानी बैठी हुई है और यहां रूद्र खाले के लिए बैठा हुआ है कि कब भूआ के काट गरम हुआ है तो नानी को टेस्ट करा रहे है कि के कैसा बना है अब नानी खाते हमको रिव्यू देगी कि कैसा बना है अब मैं रूद्र को दे रहे हूं वह भी खा के बताएगा कैसा बना है पसंद आया खाओ तो यह था मेरा आज का केक का जैसे थी जो मैंने आप लोग शाज शेयर किया अब आप लोग बताएगा कि आप लोग को कैसा लगा अब मैं रहे हूं और बताएगा कि आप लोग पास्टा धन्याओ यह झाल झाल